सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और प्लिक करें डल आइकॉन को हमारे याने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज मैं आपको बकरे के पाई बनाने का तरीका समझाओंगी किस तरा मज़ेदार और जाक्यादार जो है वो पाई बनाये जाते हैं लेकिन इससे पहले आपने हमेशा की तरह मेरी वीडियो को लाइक करने प्रेंद और फैमिली के सब्सक्राइब करने और जिन्होंने मेरे चै वज़ाज पसक्राइब डर्कार जो हैं इसके लिए आप देख सकते हैं कि मैंने एक बर्तन में आठ बखरे के पाई ले लिया और इसको को कट करवाई है अच्छा आप इसको हुद से लेकर भी साफ कर सकते हैं वैसे मैंने मार्केट से ऐसे ही लिया हुँ है साफ बने बनाय पाय होते हैं इसके साथ मैंने ये 5-6 दर्मियानी साइज की प्याज लिया जिसको हमने ये लच्छेदर कट कर लिया चार से 5 साबत सबस मिर्च एक चमच हल्दी चार चमच सुरुख मिर्च के वैसे आप अपनी जरूरत के मताबग इस्तमाल कीजिएगा दो चमच नमक नमक हस्वेजाइड का एक चमच के करीब साबत गरमसाला आप चाहे तो पिसा हुआ इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन अभी मैं साबच डालूँगी एंड पर गार्णिश करने के लिए हलका समय चुटकी भार पिसा हुआ गरमसाला इस्तमाल करेंगी और इसके साथ साबत धनिया पिसा हुआ एक खाने का चमच और यह तीन चमच अद्रफ लसन का पेज्ट चलिए अब देखते हैं किसको बनाते कहते हैं अब यह देखें इसको मैं करती हूँ साइद पर अब यह सबसे पहले आप देख लें के मैंने जो प्रेशर कुकर है वह आदे से जादा बहर लिए अब मैं इसके अंदर जो है यह सारे पाई आड करूँगी यह मैंने पाणी डालने के बाद इसके अंदर पाई आड कर दी है इसके बाद यह कटी हुए प्यास शामिल करेंगे हल्दी सुका दन्या पिसा हो नमक सुर्ख मिर्ज गरम साला और आफर में हम यह अदर लक्सुन का पेस्ट है अब मैं इसको बंद करके इसमिल्ला रह्मान रहीं यह मैंने बंद करती है अब मैं इसको वेट लगाउंगी चली अब हम इसको चूले पर पकने के लिए रखते हैं यह देखें जी इसको अब हमने पकने के लिए चूले पर रख दिया है तक्रीबन हम इसे 20 से 25 मिनिट तक पकने देंगे और उसके बाद हम खोल कर चेक करेंगे यह पाए गले हैं या नहीं अब इसका पानी हुशक करते हैं पावे क्यूंके गल चुके हैं अब पानी हुशक होने के बाद हम इसमें आयल डाल कर इसको बूने देंगे फूब अच्ची तरह पाणी हुशक हो चुका है आप मैं इसे खुले बर्तल में डालने लगी बून ली ते लिए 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 कप मैंने आयल का इसमें डाला है क्यूंके पावयों ने भी काफी डोगन छोड़ा है आप मैं इसको लूनती जाओं यह देख्या मैंने इस तरह एक हरी मिर्च लेकर उसको एक लंबा कट लगाया और उसके एक बार आप फिर एक और कट लगा दें इस तरह से आपने सारी मिर्चों को जो है वो सेंटर से कट करते जाने हैं यह मैं इसलिए करीं क्यूंकि इससे जो मिर्चों का जाइका है वो बरकरा रहे गा और बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका सालन में अब इसी तरह आपने सारी मिर्चे काट लेनी है और अब मैं इसको हंडिया में डालूंगी अब हम इसको सालन में एब करेंगे और इसको साथ साथ जूंटे जाएगे जब तक एच्छे से भीना छोड़ेगा जब यह बुटकर अच्छे से त्यार हो जाएगा फीन छोड़ तो हम इसमें घजबे ज़रूरत पानी शामिल करके शोरबा त्याद कर लेंगे और इसको अब इसको पानी डाल जोड़ कर लिया है अगर हमारी ये रेस्पी पसंद आई हो तो इसको कमेंट करें और ये अच्छी तरह मूंचुका आप इसी पहले आपको बार बताओ कि हमने एक न्यू चैनल वी लॉगिंग चैनल स्टार किया है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मजूद है और वीडियो के लास पर भी आपके लिंक देख सकते हैं इसको भी उसी तरह स्पोर्ट करें जिस तरह आपने हमारे पाके लास चैनल पानी डाल गिया ठैक्यू अल्ला मैं इसे दस मिट तक पकाऊंगी और इसके बाद मैं इसे उतार नूंगी और डिशाउट करूँ आप मैंने तरह सालन को मैंने डिशाउट कर लिया है उमीद करती हूं कि आपको हमेशे की तरह हमारी ये रेस्पी पसांदाई होगी अगर हमारी ये रेस्पी आपको पसांदाई हो तो फ्रेंड्स और फैमली में शेयर करें जाने से पहले आपको एक इंपॉर्टन बात बताना चाहते हूं कि हमने राना अदील एमद के नाम से एक न्यू वी लॉगिंग चैनल स्टार्ट किया है इसका लिंक करेंस